नमस्कार, मैं हूँ अंजलि, news22 india में आपका स्वागत है। तो चलिए रुक करते हैं अब तक की ताजा खबरों की तरफ।
तहसील बार एसोसिएशन बैरिया का शपथ ग्रहण समारोह शनिवार को तहसील कैंपस में स्थित अधिवक्ता भवन में संपन्न हुआ। अधिवक्ता संघ के चुने गए पदाधिकारियों को शपथ ग्रहण कराने के उपरांत समारोह के मुख्य अतिथि सह अध्यक्ष बार काउंसिल ऑफ उ0प्रदेश जय नारायण पांडेय ने अपने संबोधन में उपस्थित अधिवक्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि मेरे लिए अधिवक्ता हित सर्वोपरि है। मैं अपनी अधिवक्ताओं के हित के विपरीत कोई भी समझौता में कतई बर्दाश्त नहीं करता। अधिवक्ता हित की लड़ाई मैं अपने स्तर पर लगातार लड़ रहा हूँ। उन्होंने कहा कि वर्तमान समय में तहसीलों में ऐसी कोई चिकित्सकीय व्यवस्था नहीं है जिससे कि किसी अधिवक्ता की अचानक तबियत खराब होने पर उन्हें हॉस्पिटल तक पहुंचाया जाए। इसके लिए सरकार से हमारी मांग है कि प्रत्येक तहसील कैंपस में अधिवक्ताओं के लिए एम्बुलेंस की व्यवस्था हर हाल में की जाए। आम लोगों को चिकित्सा के लिए आयुष्मान कार्ड की सुविधा तो दी गई है, परंतु इस योजना से हम अधिकारियों को वंचित कर दिया गया। आगामी चुनाव में जो भी दल अधिवक्ता हित की बात करेगा, अधिवक्ता उसी दल को वोट करेगा। वर्तमान समय में अभी किसी भी दल द्वारा अपने मेनिफेस्टो में अधिवक्ता हित की बात नहीं की है। हमने अपने अधिवक्ता बंधुओं से अपील किया है कि चुनाव के बाद मंत्री, मुख्यमंत्री व प्रधानमंत्री को पोस्ट कार्ड के माध्यम से अपनी समस्याओं को अवगत कराया जाए। इस मौके पर कलेक्ट्रेट बार बलिया के पूर्व अध्यक्ष रमाशंकर मिश्रा, हरदयाल सिंह यादव, मदन लाल वर्मा, अध्यक्ष कलेक्ट्रेट बलिया अविरल ओझा, शिवजी सिंह, रामलाल सिंह, श्याम बिहारी आदि लोग उपस्थित रहे। शपथ लेने वालों में अध्यक्ष अक्षयवार नाथ पांडे, हरिशंकर प्रसाद, उमेश सिंह, जगमोहन तिवारी, विनय सिंह, राजकुमार तिवारी आदि लोग उपस्थित रहे। अध्यक्षता पूर्व अध्यक्ष चंद्रशेखर यादव व संचालन अनंत कुमार पांडे ने किया। बलिया उत्तर प्रदेश से news22 के लिए आनंद मोहन मिश्रा की रिपोर्ट।
अब तक के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की ताजा खबरें देखने के लिए देखते रहिए news22 india। खबर भी असर भी। और हमारे चैनल को लाइक व सब्सक्राइब करना ना भूलें।